इस वीडियो में हम mason gain formula की बात करेंगे। Signal Flow Graph का Transfer function निकालने के लिए हम इसी फॉर्मूला का यूज करते हैं। ये formula sir S J Mason ने दिया था। ब्लॉक डायग्राम्स का Transfer function निकालने के लिए हमने देखा था कि हम block diagram Reduction Techniques को यूज करते हैं, जो कि एक बहुत ही लंबा प्रोसेस है। तो signal Flow Graph का जब भी हम Transfer function निकालते हैं तो हम directly इस फॉर्मूला को यूज करते हैं और एक लाइन में हम Transfer function निकाल सकते हैं। अब अगर हमको ब्लॉक डायग्राम का Transfer function निकालना हो mason gain formula की मदद से, तो पहले हमको ब्लॉक डायग्राम को signal Flow Graph में कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद ये फॉर्मूला हम लगा सकते हैं और directly उसका Transfer function लिख सकते हैं। अब वो कन्वर्ट कैसे करते हैं ये मैं आपको ऑलरेडी पहले वाले वीडियोस में सिखा चुका हूँ। तो अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं, आपको नहीं पता है कि signal Flow Graph क्या होता है और कैसे उसकी क्या टर्मिनोलॉजीज होती हैं, तो आपको पहले वो वाले वीडियोस देख लेने चाहिए, तभी आपको इस वीडियो में समझ में आने वाला है। सारे वीडियोस आपको control system की playlist में मिल जाएंगे, लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम इस फॉर्मूला की बात करते हैं। देखिए, जब मैं आपको इस फॉर्मूला को समझाऊंगा तो हो सकता है कि आपको चीज़ें थोड़ी मुश्किल लगे शुरू शुरू में, लेकिन जैसे जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जब तक वीडियो खत्म होगा तब तक आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और कुछ एग्जाम्पल्स देखने के बाद आपको mason gain formula की मदद से एक लाइन में Transfer function लिखना भी मैं सिखा दूंगा, तो आपको ये बहुत ही आसान फॉर्मूला लगने वाला है। इसीलिए अगर शुरू में कुछ समझ में नहीं भी आए तो आप लास्ट तक वेट जरूर कीजिएगा। देखिए, इस फॉर्मूले में यहाँ पर लिख रखा है summation k from one to k P k delta k upon delta. अब यहाँ पर तीन चीजें हैं, एक पी के है, एक डेल्टा के है और एक डेल्टा है। अगर हम इसको वैल्यूज पुट करें जैसे one two three up to k, तो यहाँ पर कुछ ऐसी इक्वेशन बनने वाली है, P one delta one, P one delta one plus फिर टू वैल्यू रखेंगे तो यहाँ पर टू, यहाँ पर two, P two delta two plus ऐसे ऐसे करते करते पी के डेल्टा के तक जाएंगे, अपॉन डेल्टा लिखना है। तो ये है sir number of forward path, मतलब जो भी आपके फॉरवर्ड पाथ हैं उनका नंबर तो ये है, जैसे वन टू कितने फॉरवर्ड पाथ हैं, और पी क्या है, उन फॉरवर्ड पाथ का गेन क्या है। जैसा कि आपने अगर कोई एग्जाम्पल लिया कि जैसे कोई signal Flow Graph मैंने यहाँ पर ले लिया इस तरीके से, तो ये अगर मेरे ये वाला एक मेरा फॉरवर्ड पाथ हो गया, एक मेरा फॉरवर्ड पाथ ये हो गया, ये फीडबैक पाथ है, इसको मैं नहीं लूंगा, तो इसको और अगर मैं इसको लेता हूं तो सर यहाँ पर दो फॉरवर्ड पाथ होंगे। फिर इस फॉरवर्ड पाथ का गेन क्या होगा और इस फॉरवर्ड पाथ का गेन क्या होगा वो मुझे यहाँ पर लिखना होगा। तो ये चीज हो गई P one, P two, P three, P four इस तरीके से। दूसरा हम निकालते हैं, अभी हम डेल्टा के की बात पहले नहीं करते हैं, उससे पहले हमको डेल्टा निकालना होता है, क्योंकि इस डेल्टा के बाद ही आप ये डेल्टा के निकाल सकते हैं।
तो डेल्टा क्या होता है? अब देखिए डेल्टा का एक इन्होंने फॉर्मूला दिया है यहाँ पर, ये होता है वन माइनस, और ये अल्टरनेट चलता है, वन माइनस फिर यहाँ पर प्लस फिर यहाँ पर माइनस फिर प्लस। तो देखिए one minus sum of loop gains of all individual loops. इसका मतलब है कि जितने भी लूप्स हैं किसी भी signal Flow Graph में, मान लीजिए एक लूप मेरा ये बन गया, ऐसे ही मैं एक और लूप यहाँ पर बना देता हूँ, तो एक लूप मेरा ये बन गया, तो इस लूप का गेन क्या होगा, इस लूप का गेन क्या होगा, सबको एडअप कर देना है। तो सबको ऐड करके जब आप यहाँ पर लिख देंगे तो ये वाला ब्लॉक आपका तैयार हो जाएगा, sum of loop gains of all individual loops. फिर आपको प्लस साइन लगाना है, यहाँ पर माइनस था, यहाँ पर आपको प्लस लगाना है। फिर आपको देखना है कि कितने ऐसे लूप हैं जो आपस में टच नहीं कर रहे हैं, मतलब दो का पेयर आपको पहले बनाना है। तो जैसा कि यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर ये वाला लूप और ये वाला लूप दोनों आपस में टच नहीं कर रहे हैं, तो इसके गेन को और इसके गेन को, मान लीजिए इसका गेन हो गया ए बी, इसका हो गया सी डी, तो ए ए बी सी डी ये पूरा आपको यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर आपको लिखना है। उसके बाद प्लस लगाना है और फिर चेक करना है कि और भी ऐसे दो लूप हैं क्या जो आपस में टच नहीं हो रहे हैं। अगर ऐसा है तो आप यहाँ पर भी प्लस करके उसको लिख देंगे। फिर यहाँ पर माइनस साइन लगाना है। ये मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, आपको एग्जाम्पल में बहुत आसान लगने वाला है। तो वन माइनस, फिर ये लिखा आपने इंडिविजुअल लूप्स का गेन ऐड करके, फिर प्लस, फिर दो नॉन टचिंग लूप्स का गेन लिखा प्लस करके। अगर सिर्फ दो ही नॉन टचिंग लूप हैं तो आप यहाँ पर लिख देंगे, अगर दो नॉन टचिंग लूप हैं फिर दो और हैं फिर दो और हैं तो उनको आपको ऐड करके लिखना है। फिर यहाँ पर आप नेगेटिव साइन लगाएंगे, फिर यहाँ पर आपको लिखना है तीन नॉन टचिंग लूप्स का गेन। ये बहुत ही रेयरली होता है, बहुत मुश्किल से आएगा, अगर आपके आएगा तो एग्जाम में, फिर भी आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर नेगेटिव साइन लग के तीन नॉन टचिंग लूप्स को चेक करना होता है। तो ये बात हुई डेल्टा की। अगर चार हैं तो फिर आपको प्लस करके आगे चार भी ऐड करने होंगे। इसके बाद हम बात करते हैं डेल्टा के की। तो डेल्टा के क्या होता है, अब हम इसकी बात कर रहे हैं डेल्टा के की। देखिए ये जो डेल्टा है ये नीचे की तरफ है, इसका इस फॉरवर्ड पाथ से कोई लेना देना नहीं है। डेल्टा यूनिक होता है, फॉरवर्ड पाथ से मतलब ही नहीं है। फॉरवर्ड पाथ आप कोई सा भी यूज करो डेल्टा सेम रहेगा। लेकिन जो डेल्टा के है ये इस पी के पर डिपेंड करता है। अगर हम पहला फॉरवर्ड पाथ ले रहे हैं, जैसा कि हमने इसमें देखा था दो फॉरवर्ड पाथ थे, एक फॉरवर्ड पाथ ये था और एक ये वाला था। तो अगर हम ये वाला फॉरवर्ड पाथ ले रहे हैं तो इसके अनुसार जो डेल्टा निकलेगा वो होगा डेल्टा वन। फिर अगर इस वाले फॉरवर्ड पाथ का अगर हम देखेंगे तो उसको हम बोलेंगे डेल्टा टू। दोनों की वैल्यू अलग अलग हो सकती है। अब वो कैसे अलग अलग हो सकती है ये हमको देखना है। तो देखिए डेल्टा डेल्टा के जो होता है वो होता है सर कि इस फॉरवर्ड पाथ पर डेल्टा वन की जब बात करेंगे तो इस पी वन पाथ पर कितने ऐसे लूप हैं जो इसको टच कर रहे हैं, जितने भी लूप इसको टच कर रहे हैं उनको हमको माइनस करना है इस डेल्टा में से। बात क्लियर हो रही है? देखिए, it is the value of delta obtained by removing all the loops touching kth forward path. इस डेल्टा में से जब हम ऐसे लूप्स को माइनस कर देंगे जो इसको टच कर रहे हैं, उस, उस पी वन पाथ को या पी के पाथ को, उसके बाद हमको जो डेल्टा मिलेगा उसको हम डेल्टा के बोलेंगे उस पाथ के लिए। ऐसे ही फिर हम पी टू के लिए चेक करेंगे, इस पी टू के लिए भी हम चेक करेंगे कि कितने ऐसे, अ, लूप्स हैं जो इसको टच कर रहे हैं। अगर इसको कोई लूप टच कर रहा है तो उसको आप इसमें से माइनस कीजिएगा डेल्टा में से, फिर आप उसको लिखिएगा तो आपको डेल्टा टू मिल जाएगा। अब देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके किसी एक फॉरवर्ड पाथ पर सारे ही लूप टच कर रहे होते हैं, जितने भी लूप उस एस एफ जी में हैं वो सारे ही टच कर रहे होते हैं। इसका मतलब है आपको कि सारे ही लूप घटाने हैं, चाहे वो टू नॉन टचिंग हो चाहे थ्री नॉन टचिंग हो, क्योंकि सारे ही लूप टच कर रहे हैं तो आपको सारे ही घटाने हैं। तो अब जब आप इसमें से सारे ही लूप्स घटा देंगे तो बचेगा क्या, सिर्फ वन। तो ऐसी कंडीशन में सिर्फ वन बचता है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई भी लूप टच नहीं कर रहा होता है, तो जब कोई भी लूप टच नहीं कर रहा तो माइनस क्या करोगे, कुछ भी नहीं कर सकते। उस कंडीशन में आपको एज इट इज डेल्टा ही डेल्टा के लिख देना होता है। अब हम इस सारी थ्योरी को एक एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे। तो आपको सबसे बेसिक चीज आपको ये पता होनी चाहिए कि हम जब भी एस एफ जी को mason gain formula की मदद से सॉल्व करते हैं तो तीन चीजों का ध्यान देते हैं। पहला, फॉरवर्ड पाथ, फॉरवर्ड पाथ कितने हैं ये हमको लिखने होते हैं। दूसरा, हम डेल्टा की बात करते हैं, डेल्टा हम निकाल सकते हैं सर, इंडिविजुअल लूप्स को देखना होता है, नॉन टचिंग लूप्स को देखना होता है, ऐसे देखना होता है। उसके बाद हम डेल्टा के की बात करते हैं। डेल्टा के जब हम निकालते हैं तो हम ये देखते हैं कि इस फॉरवर्ड पाथ को कितने लूप्स टच कर रहे हैं, जितने भी लूप टच कर रहे हैं उसको इसमें से घटा देंगे तो हमको डेल्टा के मिल जाएगा। क्वेश्चन है find the gain of the given system C by R by using Mason gain formula. तो हमको सी बाई आर निकालना है mason gain formula की मदद से। तो सबसे पहले मैंने आपको सिखाया कि आपको फॉरवर्ड पाथ देखने हैं। अगर हम mason gain formula यहाँ पर लिखें तो वो हमारे पास होगा K from one to K P K delta K upon delta. तो सबसे पहले आपको देखना है कि कितने फॉरवर्ड पाथ हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बना रखा है कि दो फॉरवर्ड पाथ है। एक फॉरवर्ड पाथ जो यहाँ से शुरू हो रहा है और सीधे सीधे जा रहा है। देखिए फॉरवर्ड पाथ वो होता है जो इनपुट से आउटपुट की तरफ जाता है और जिसमें कोई नोड रिपीट नहीं होनी चाहिए। चीज क्लियर है? तो पहला फॉरवर्ड पाथ आपके पास ये हो गया। अगर ये सारी चीजें आपको समझ में नहीं आ रही हैं तो आप पहले signal Flow Graphs के वीडियो देखिए, वहां से आपको इस चीज का आइडिया लगेगा और ये वीडियो आपको समझ में आने लगेगा। तो ये फॉरवर्ड पाथ हो गया। दूसरा फॉरवर्ड पाथ मेरा हो गया ये।
इसमें भी देखिए एरो इधर की तरफ है, तो ये भी मेरा फॉरवर्ड पाथ हो गया। बाकी और कोई फॉरवर्ड पाथ नहीं है, आप इसको फॉरवर्ड पाथ नहीं ले सकते हैं क्योंकि ये पीछे की ओर आ रहा है और यहाँ पर जो है नोड रिपीट हो रही है। उसी तरीके से ये भी फीडबैक पाथ है, ये भी फीडबैक पाथ है। तो सिर्फ दो फॉरवर्ड पाथ है, एक फॉरवर्ड पाथ ये हो गया, एक फॉरवर्ड पाथ ये हो गया, दोनों मैंने अलग अलग बना दिया। अगर आप यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में आंसर लिख रहे हैं तो आपको ये ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन आ रहा है तो आपको थोड़ा बड़ा आंसर लिखना होगा ताकि आपको उस नंबर को जस्टिस मिल सके। तो मार्क्स के हिसाब से आपको इस आंसर को लिखना है। अगर आप ज़्यादा बड़ा लिखना चाहते हैं तो इस तरीके से फॉरवर्ड पाथ को अलग अलग बना करके शो कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली यहाँ पर P1 लिखेंगे और उस P1 का गेन आपको लिख देना है। अब इस फॉरवर्ड पाथ का जब मैं गेन लिखने वाला हूँ तो मैं इंटू करूंगा sir one into one into G one into G two into G three into one into one, ये मेरा पहले फॉरवर्ड पाथ का गेन होगा। तो यहाँ पर G one G two G three ही इसका गेन है, तो G one G two G three ये इसका गेन हो गया। उसी तरीके से पी टू पाथ का गेन क्या होगा, तो सर देखिए पी टू पाथ का गेन होगा सिर्फ और सिर्फ जी फोर, क्योंकि ये सब अभी इस फॉरवर्ड पाथ में नहीं आ रहे हैं, तो इसका गेन हो गया जी फोर। यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद मुझे देखना है सर डेल्टा। अब डेल्टा क्या होता है ये मैं आपको बताने जा रहा हूं कि डेल्टा क्या होता है। देखिए डेल्टा मैंने आपको जैसा कि फॉर्मूले में दिखाया था कि वन माइनस, फिर आपको करना है sum of all individual gain of loops, कितने लूप इसके अंदर हैं उनके गेन का सम करना है। पहले आपको देखना है कि कितने लूप्स हैं। देखिए पहला लूप आपके पास ये हो गया, ये एक लूप हो गया आपके पास जिसका गेन हो गया minus G two H one. अब लूप क्या होता है, एक नोड से शुरू करने पर उसी नोड पर आप आकर के खत्म कर दें, कोई नोड दो बार रिपीट नहीं होनी चाहिए बीच में, तो उसको हम लूप कहते हैं। तो ये हमारा एक लूप बन गया। उसी तरीके से ये भी हमारा एक लूप बन गया इस तरीके से, ये देखिए ये भी यहां से शुरू किया और यहीं पर आकर खत्म हो गया, और बीच में जितना भी गेन आएगा उनको मल्टीप्लाई कर देना है। तो G two G three minus H two, तो इसको ऐसे करके लिखना है आपको, यहाँ पर प्लस करेंगे, फिर यहाँ पर लिखना है minus H two G two G three, फिर आप यहाँ पर प्लस साइन लगाएंगे, फिर देखेंगे और भी कोई लूप है क्या, तो सर मुझे एक और लूप नजर आ रहा है, ये वाला, ये देखिए इस लूप में आप देखेंगे कौन कौन से गेन आ रहे हैं, जी वन आ रहा है, फिर ये जी टू आ रहा है, इस तरीके से लूप जा रहा है, यहां से आ रहा है, तो एच वन नहीं आएगा, माइनस एच थ्री आएगा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे minus G one G two H three, ये तीन लूप इस signal Flow Graph में है, वो तीनों लूप आपने यहाँ पर लिख दिए हैं। इसके बाद आपको देखना है, यहाँ पर प्लस साइन आप लगाएंगे और आपको देखना है कि कोई ऐसे लूप हैं क्या जो आपस में टच नहीं कर रहे हों, क्योंकि आपका यहाँ पर था sum of product of gains of two non touching loop. यहाँ पर आप देख सकते हैं sum of gain products of two non touching loop. तो अगर यहाँ पर कोई भी ऐसे दो नॉन टचिंग लूप्स हैं तो उनके प्रोडक्ट्स का मल्टीप्लाई करके यहाँ पर लिखना है, लेकिन यहाँ पर कोई भी ऐसे लूप्स नहीं है जो आपस में टच नहीं कर रहे हों, क्योंकि सभी में कोई ना कोई एक कॉमन नोड है। जब भी आपको दो नॉन टचिंग लूप देखने हैं तो आप ये देख सकते हैं कि उनके बीच में कहीं कोई कॉमन नोड तो नहीं है। तो अगर आप इस लूप की बात करें और इस लूप की बात करें तो उसमें दो कॉमन नोड है, इसमें और इसमें भी दो कॉमन नोड है, और इसमें और इसमें भी दो कॉमन नोड्स हैं। तो इसके अंदर कोई भी ऐसा लूप नहीं है जो नॉन टचिंग हो, तो आपकी इक्वेशन सिर्फ यहीं तक रह जाएगी, डेल्टा आपका यहीं तक रह जाएगा। उसके बाद आपको लिखना है डेल्टा के। अब डेल्टा के आपका फॉरवर्ड पाथ पर डिपेंड करता है, तो आपके जितने फॉरवर्ड पाथ हैं उतने ही डेल्टा के होंगे, मतलब एक होगा डेल्टा वन और एक होगा डेल्टा टू। अब डेल्टा वन आप कैसे निकालेंगे, तो डेल्टा वन आप निकालेंगे सर कि इस पी फॉरवर्ड पाथ से, इस पी फॉरवर्ड पाथ से कितने लूप ऐसे हैं जो इसको टच कर रहे हैं, जितने भी लूप टच कर रहे हैं उनके गेन को मैं इससे माइनस करने वाला हूं। देखिए ये मैंने यहां पर देखा फॉरवर्ड पाथ, इस फॉरवर्ड पाथ पर कितने लूप टच कर रहे हैं सर, सारे ही टच कर रहे हैं, ये सारी कॉमन नोड्स इसमें हैं, तो सारे टच कर रहे हैं तो आपके पास सारे ही माइनस कर देना है। तो जब सारे माइनस कर दोगे तो बचेगा क्या, वन बचेगा। ये मैंने आपको बताया था कि जब सब कुछ ही माइनस करना है तो सब कुछ माइनस कर दो, वन बच जाएगा। ठीक है, जब डेल्टा टू की हम बात करेंगे तो ये वाला लूप देखेंगे, तो ये वाला जब फॉरवर्ड पाथ मैंने देखा तो इससे कितने लूप ऐसे हैं जो टच कर रहे हैं, सर एक भी टच नहीं कर रहा। देखिए इस वाली नोड पर कोई लूप नहीं है, इस वाली नोड पर कोई लूप नहीं है, तो सारे ही टच नहीं कर रहे हैं। तो जब टच ही नहीं कर रहे हैं तो माइनस क्या करोगे, कुछ भी माइनस नहीं कर सकते ना, तो आपको एज इट इज डेल्टा ही लिख देना है। तो ये डेल्टा ही जब आप लिख दोगे तो ये माइनस में बाहर ले रहा हूं तो ये हो जाएगा आपके पास G two H one plus G two G three S two plus G one G two S three. तो इस तरीके से हमारे डेल्टा वन और डेल्टा टू भी आ चुके हैं। अब हमको फॉर्मूले में सारे डिजिट्स को पुट कर देना है तो हमारे पास इसका फाइनल Transfer function आ जाएगा। अब हम पुट करने जा रहे हैं, तो फॉर्मूला था हमारे पास पी के डेल्टा के। तो सबसे पहले आपको पी वन लिखना है, पी वन हो जाएगा G one G two G three, उसके साथ डेल्टा वन लिखना है, डेल्टा वन वन हो गया। फिर हमको लिखना है पी टू, तो पी टू हो गया, उसके बाद लिखना है डेल्टा टू, तो one plus G two H one plus G two G three S two plus G one G two S three, ये क्लियर है। उसके बाद अपॉन में आपको लिख देना है डेल्टा, तो डेल्टा आपका था ये one minus एज इट इज आपको यही लिख देना है, जी टू एच वन, ये प्लस आ जाएगा क्योंकि मैंने माइनस कॉमन लेके बाहर रख दिया। तो G two G three H two plus G one G two H three. इस तरीके से आपके पास ये Transfer function आ गया। इसको आप सी बाई आर लिख सकते हो। ये Transfer function आपका आ गया इस signal Flow Graph का। अब हम एक और signal Flow Graph देखते हैं। इस signal Flow Graph का भी हमको Transfer function निकालना है, तो इसमें भी हम सेम mason gain formula की मदद से निकालने वाले हैं। तो सबसे पहले अब आपको चीजें क्लियर होनी चाहिए कि क्या काम करना है। तो सबसे पहले हमको करना है सर कि इसमें कितने फॉरवर्ड पाथ हैं। तो आपको जब फॉरवर्ड पाथ देखना है तो आप आसानी से यही देखिएगा कि इनपुट से आउटपुट की तरफ कितने सिग्नल जा रहे हैं और नोड रिपीट नहीं होनी चाहिए। तो पहला सिग्नल तो डायरेक्टली ये जा ही रहा है, तो आपको इसका P1 लिख देना है। तो इसका P1 आप लिखेंगे सिर्फ F, F आ जाएगा क्योंकि वन इंटू वन वन होता है, तो F आपने लिख दिया। फिर आपको देखना है P2, P2 देखिए यहां से जा रहे हैं, फिर यहां से होते हुए और यहां से होते हुए हम चले गए, तो इसमें क्या गेन आ रहा है, A इंटू बी, तो ये हो जाएगा सर A इंटू बी। फिर उसके बाद ये वाला, ये फॉरवर्ड पाथ भी आ रहा है, तो इसमें हो जाएगा जी इंटू एच। अब आप सोचेंगे कि फॉरवर्ड पाथ तो खत्म हो गए, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको थोड़ा गौर से देखना होगा। तो एक दो फॉरवर्ड पाथ और नजर आएंगे। देखिए यहां से जाएंगे, यहां से गए, फिर ये वाला रास्ता हमने चुना और यहां से गए और इस तरीके से चले गए। कोई भी नोड रिपीट नहीं हुआ है और सिग्नल भी इनपुट से आउटपुट की तरफ ही जा रहा है। इस तरीके से गए, इस तरीके से गए, ऐसे गए, ऐसे गए और ये ले। तो ये हम लिख सकते हैं इसके गेन को मल्टीप्लाई करके A into E into H। तो एक फॉरवर्ड पाथ आपका ये हो गया। उसके बाद एक और फॉरवर्ड पाथ होगा और वो फॉरवर्ड पाथ है सर ये, यहां से गए, यहां से गए, डी वाला रास्ता चुना, उसके बाद बी से होते हुए हम चले गए। तो इसका गेन हो जाएगा G into D into B, G into D into B। तो इस तरीके से हमने तीन फॉरवर्ड पाथ यहां पर लिख दिए हैं। अब हम लिखने जा रहे हैं सर डेल्टा। अब डेल्टा भी जब भी आपको लिखना होता है तो वन माइनस तो लगाना ही लगाना है। उसके बाद आपको लिखना है इंडिविजुअल लूप्स की इक्वेशन, उनके गेन्स को प्लस करके लिखना है। तो कितने इंडिविजुअल लूप हैं ये आपको इस signal Flow Graph में देखना है। देखिए सबसे पहला लूप तो साफ साफ नजर आ रहा है, सेल्फ लूप सी, तो सी लिख दीजिए। उसके बाद सेल्फ लूप आई लिख दीजिए और उसके बाद एक और लूप यहाँ पर बन रहा है। देखिए इस नोड से अगर मैं शुरू करता हूं तो डी के थ्रू होते हुए यहाँ तक जाऊंगा और वापस जब यहाँ पर आ रहा हूं तो एक लूप बन रहा है जिसके अंदर कोई और नोड रिपीट नहीं हो रही है और जिस नोड से शुरू कर रहा हूं वहीं पर सिग्नल वापस से आके टर्मिनेट भी हो रहा है। तो डी इंटू ई यहाँ पर एक और सिग्नल आप लिख सकते हो।
ये हो गया sum of all individual loops. इसके बाद हमको देखना है, यहाँ पर माइनस लगाया तो यहाँ पर आप प्लस लगाएंगे। अब मैंने आपको बताया था कि टू नॉन टचिंग लूप्स देखने हैं, तो यहाँ पर देखिए ये वाला लूप और ये वाला लूप आपस में टच नहीं कर रहे हैं, इन दोनों की नोड कॉमन नहीं है, तो आपको इसका गेन और इसका गेन मल्टीप्लाई कर देना है सी आई, ठीक है, ऐसे आप यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद देखना है कि कोई और भी नॉन टचिंग लूप्स हैं क्या, तो सर कोई और नॉन टचिंग लूप नहीं है क्योंकि ये जो बीच वाला लूप है ये दोनों से ही टच कर रहा है, तो इसलिए कोई और ऐसा लूप नहीं है। अब अगर हम मान लेते हैं कि बाई चांस यहाँ पर एक और सेल्फ लूप होता तो हम क्या करते, तो सर एक और सेल्फ लूप होता ना तो इन दोनों के गेन को मल्टीप्लाई करते और यहाँ पर लिखते प्लस करके, फिर इन दोनों के गेन को भी मल्टीप्लाई करते और यहाँ पर लिख देते जैसा कि यहाँ पर लिखा था इस तरीके से। और फिर ये वाला लूप और ये वाला लूप ये दोनों भी तो नॉन टचिंग है, तो इन दोनों के गेन को भी मल्टीप्लाई करके यहाँ पर लिखते। उसके बाद इसको ब्रैकेट को बंद करते, फिर माइनस का साइन लगाते, फिर चेक करते कि तीन नॉन टचिंग लूप्स भी हैं क्या, तो सर ये वाला लूप, ये वाला लूप और ये वाला लूप तीनों ही नॉन टचिंग लूप्स होते। ऐसी कंडीशन में आपको इन तीनों के गेन्स को मल्टीप्लाई करना होता है। मान लीजिए सी आई और यहाँ पर जेड होता तो सी I Z आपको यहाँ पर लिखना होता थ्री नॉन टचिंग लूप वाले ब्लॉक में। फिर उसके बाद और चेक करते, इस तरीके से आपको चेक करना जरूरी है। यहाँ पर लूप नहीं है तो हम इसको यहीं पर खत्म कर रहे हैं। ये हमारा हो गया डेल्टा। अब हमको लिखना है delta one, delta two, delta three, delta four, delta five, क्योंकि यहाँ पर पांच पाथ हैं तो पांच डेल्टा के होंगे। तो पहले हम लिखेंगे डेल्टा वन। अब डेल्टा वन जो है ये फॉरवर्ड पाथ वन पर डिपेंड करता है। इस फॉरवर्ड पाथ वन पर कितने ऐसे लूप हैं जो इस फॉरवर्ड पाथ को टच कर रहे हैं, जितने भी लूप इसको टच कर रहे होंगे उनको हम इसमें से माइनस कर देंगे, बचेगा वो हम यहाँ पर लिख देंगे। तो सर इसमें आप अगर आप देखें तो एक भी लूप ऐसा नहीं है जो इसको टच कर रहा है। ऐसा मत समझना कि डी लूप इसको टच कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर कोई नोड नहीं है। ये इसके ऊपर से जा रहा है और इधर आ रहा है, ये सिर्फ इस नोड को टच कर रहा है और इस नोड को टच कर रहा है, यहाँ पर कोई नोड नहीं है बीच में, तो इस, इस फॉरवर्ड पाथ को कोई भी लूप टच नहीं कर रहा है। ऐसी कंडीशन में माइनस करने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा, तो आप इसको एज इट इज यही लिख देंगे। तो यही जो डेल्टा वाली इक्वेशन है सेम यही आपको यहाँ पर लिखनी है। उसके बाद डेल्टा टू आपको देखना है। डेल्टा टू जो है वो है पाथ ए बी, तो ये देखिए ये वाला पाथ है ए बी, तो इसमें कितने लूप टच कर रहे हैं सर, ये वाला लूप टच कर रहा है सी, और ये डी लूप जो है ये भी यहाँ पर टच कर रहा है, बस ये आई वाला टच नहीं कर रहा। तो आपको सी और डी इन दोनों को माइनस करना है। तो जब इन दोनों को आप यहाँ से माइनस कर देंगे तो आप यहाँ पर लिखेंगे वन माइनस और सिर्फ आई वाला बचेगा तो आप ये लिख देंगे। अब ये सी आई सी टच कर रहा है तो आप इसको भी माइनस कर देंगे और ये सब भी माइनस कर देंगे तो आपके पास सिर्फ इतना ही बचेगा। उसके बाद आप लिखेंगे डेल्टा थ्री, तो डेल्टा थ्री जो पाथ है वो है जी इंटू एच, ये वाला पाथ है। इसमें डी टच कर रहा है और आई भी टच कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ सी टच नहीं कर रहा, तो इसमें से आप माइनस कर देंगे इस वाले लूप की और इस वाले लूप की, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ बचेगा वन माइनस सी। उसके बाद आपको लिखना है डेल्टा फोर। अब देखिए डेल्टा फोर कौन सा पाथ है, ये वाला पाथ है, ये वाला, तो इसमें आपके पास ये वाली नोड भी यूज हो रही है और ये वाली नोड भी यूज हो रही है, और ये तीनों लूप इन दोनों नोड को टच कर रहे हैं। इसका मतलब है कि तीनों ही लूप टच कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आपको तीनों ही लूप को घटाना है इस वाली इक्वेशन से। तो जब सब कुछ ही घटा दोगे तो बचेगा क्या, वन। उसी तरीके से जब इस वाले लूप को देखेंगे तो इसमें भी दोनों नोड काम में आ रही है, मतलब तीनों लूप इन दोनों नोड्स को टच कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर डायरेक्टली लिख सकते हैं डेल्टा फाइव और ये भी वन हो जाएगा। फाइनली हमको लिखना है वाई बाई एक्स, तो आपको लिखना है पी वन। देखिए पी वन, तो पी वन क्या है, एफ है। पी वन के साथ आप लिखेंगे डेल्टा वन। डेल्टा वन क्या है, ये पूरी इक्वेशन, तो one minus C plus I plus D E plus C I, ये हो गया मेरा डेल्टा वन। फिर प्लस लगाऊंगा, फिर लिखूंगा पी टू मतलब ए बी, ए बी के साथ क्या लिखना है, delta two, one minus I, फिर लिखूंगा जी एच पी थ्री, फिर यहाँ पर लिखना है वन माइनस सी, फिर मैं लिखूंगा ये वाला ए ई एच और यहाँ पर लिख देना है one plus G D B, G D B और यहाँ पर लिख देना है वन। उसके बाद आपको यहाँ पर डेल्टा लिख देना है, ये वाली इक्वेशन एज इट इज लिख देनी है। ये आपका Transfer function हो जाएगा इस signal Flow Graph का। इसी तरीके से आपको इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। मैं इस क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करके आपको दिखाऊंगा। इसमें आपको y five upon Y one निकालना है और y five upon Y three निकालना है। इसका आप, अ, सॉल्यूशन निकालिएगा और अगर आपका सॉल्यूशन निकल जाए तो आप, अ, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि आपने इसका सॉल्यूशन निकाल लिया है। नेक्स्ट वीडियो में आप उसको मैच कीजिएगा कि आपका आंसर सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हमारे telegram channel को आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर भी मैं इनके सॉल्यूशंस प्रोवाइड करवा देता हूं। telegram channel को ज्वाइन करने के लिए आप telegram search box में directly at the rate electrical paathshala लिख सकते हो और डिस्क्रिप्शन में लिंक्स भी हैं तो आप वहां पर भी एक बार चेक कर सकते हो।